ऊंचे बर्फीले पहाड़ों पर अक्सर शांति मिलती है। लोग अपना जीवन में थ्रिल, एडवेंचर और सुकून की तलाश में अक्सर पर्वतों पहाड़ों को नापते हैं, लेकिन इन्हीं पहाड़ों से कोई मॉन्स्टर निकलकर बाहर आ जाए तो एडवेंचर कैसा होगा। कुछ ऐसी ही कहानी 2022 में रिलीज्ड एडवेंचर फिल्म ट्रोल की है, जो हम आज की वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। So now with that said, let's roll the intro. तो कहानी की शुरुआत में हम नोरा नाम की टीनेजर से मिलते हैं, जो अपने पिता टोबियस टीडमैन के साथ एक माउंटेन पर चढ़ाई कर रही है। ऊपर पहुंचने के बाद बाप बेटी बात करते हैं, जहां टीडमैन नोरा से उसके बचपन का पसंदीदा फेरी टेल के बारे में पूछता है, जो कोइंसिडेंसली उन्हीं माउंटेन्स के बारे में थी। कहानी के अनुसार ये पहाड़ कभी ट्रोल्स नाम के क्रीचर थे और नॉर्वे में वो खुला घूमते थे, लेकिन एक दिन वो इन पत्थर के पहाड़ों में तब्दील हो गए। अब नोरा को इन कहानियों में यकीन तो नहीं था, लेकिन उसके पिता कहते हैं कि किसी कहानी को सच होते देखने के लिए उस पर भरोसा करना पड़ता है। इस पर नोरा अपनी आंखें बंद करती है और उसे इन पहाड़ों में इंसानों जैसी शक्ल दिखाई देती है, जिससे वो बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो जाती है। अब यहाँ से कहानी 20 साल आगे बढ़ती है, जहां नोरा एक पैलेंटोलॉजिस्ट है और वो पुराने जमाने का डीएनए, कंकाल आदि का एक्सकवेशन करती है। ऐसे ही एक एक्सकवेशन के दौरान नोरा और उसकी टीम को अटलांटिक कोस्ट के पास एक डायनासोर का पुराना अवशेष मिलता है, जो कि उनका काफी बड़ा सक्सेस था। दूसरी तरफ हमें डोवरे माउंटेन का सीन दिखाया जाता है, जहां एक टीम पहाड़ों को तोड़कर टनल बना रही है। ड्रिलिंग ऑपरेशन के दौरान एक अजीब सा हादसा होता है, जब वर्कर्स को टनल के अंदर से किसी के भारी कदमों की आवाज सुनाई देती है। अचानक पूरा कैनल कांपने लगता है और इससे पहले कि वर्कर्स भाग पाते, कोई भारी जीव उन पे हमला कर देता है, जिससे बहुत लोगों की जान चली जाती है। इस बात से नॉर्वे के अथॉरिटीज काफी चौंक जाते हैं और मिलिट्री डिफेंस सबको खबर की जाती है। प्राइम मिनिस्टर तक को इस हादसे का फुटेज भेजा जाता है, जिसमें वो क्लियरली किसी बड़े आदि मानव जैसे फुटप्रिंट्स टनल के आसपास देख पाती हैं। प्राइम मिनिस्टर अपने असिस्टेंट एंड्रिया से कहती है कि वो किसी एक्सपर्ट को इस पे जांच करने के लिए लेकर आए। आगे की सीन में हम देखते हैं कि नोरा को लेने के लिए एंड्रियास अपने साथ चॉपर लेकर आता है। नोरा को तुरंत मिनिस्ट्री कंट्रोल रूम में ले जाया जाता है, जहां कई साइंटिस्ट और ऊंचे कद के लोग इस इंसिडेंट को डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ सारे साइंटिस्ट्स इस पॉसिबिलिटी पे बात करते हैं कि टनल खोदने के दौरान वर्कर्स ने मीथेन के किसी हाई प्रेशर जोन को तोड़ दिया होगा, जिससे यह हादसा हुआ है। लेकिन नोरा इस बात को मजाक में उड़ा देती है और पॉइंट आउट करती है कि कैनल के अराउंड मिलने वाले निशान कोई जाइजेंटिक ह्यूमन फुटप्रिंट है, इसलिए ये किसी भव्य जानवर का काम हो सकता है। इस पॉइंट पे मिनिस्ट्री ऑफिस की एक वर्कर इंसिडेंट का फुटेज दिखाती है, जहां हम देखते हैं कि टनल में हादसे के बाद एक काफी बड़ा मॉन्स्टर देखा जा रहा है। ये मॉन्स्टर किसी बड़े इंसान की तरह था, लेकिन इसका शरीर पत्थर का बना लग रहा था। वहीं दूसरी जगह हम देखते हैं कि लेसा नाम की जगह पे एक और हादसा होता है, जहां वही टनल वाला मॉन्स्टर एक बूढ़े कपल के घर को तहस नहस कर देता है। जब इसकी खबर मिनिस्ट्री को लगती है तो वो लोग नोरा और एंड्रियस को मिलिट्री कैप्टन क्रिस के साथ उस जगह पे छानबीन करने भेजते हैं। यहाँ क्रिस की टीम भी आई थी। निसा पहुंचकर नोरा इस कपल से बात करती है, जहां ये औरत बताती है कि जिस किसी ने भी उन पर अटैक किया था उसकी आवाज हाउलिंग जैसी साउंड कर रही थी और वो काफी दर्द में लग रहा था। नोरा घर के आसपास के फुटप्रिंट्स चेक करती है और बताती है कि यहाँ एक खास तरह की स्मेल आ रही है जिसे पैलेंटोलॉजिस्ट भाषा में हाइपर नेचर कहते हैं। वो यहाँ बायोलॉजिकल ट्रेसेस चेक करने की कोशिश करती है, लेकिन उसे सिर्फ मिट्टी और पत्थर के ट्रेसेस मिलते हैं। अब एंड्रियास, नोरा और क्रिस मॉन्स्टर के फुटप्रिंट्स का पीछा करते हैं, लेकिन ये निशान भी दो मील आगे तक जाकर अपने आप गायब हो जाते हैं। क्रिस बताता है कि इसके आगे थर्मल स्कैनर में भी कोई साइन नहीं मिल रहा है, लेकिन नोरा कहती है कि इस मॉन्स्टर ने जरूर छुपने के लिए किसी कैमोफ्लॉज का सहारा लिया है, बिकॉज इतने बड़े एंटिटी का अचानक से गायब हो जाना मुमकिन ही नहीं है। इस पॉइंट पर एंड्रियास और क्रिस नोरा से पूछते हैं कि उन्हें आगे क्या करना चाहिए और नोरा बताती है कि उन्हें उसके पिता से बात करने निकलना होगा क्योंकि इस तरह की एंटिटी के बारे में उन्होंने काफी रिसर्च कर रखी है। यहाँ हमें यह भी मालूम होता है कि नोरा और उसके पिता के रिलेशंस उतने अच्छे नहीं हैं और नोरा ने उनसे कई सालों से कांटेक्ट नहीं किया है। तो अगले सीन में हम देखते हैं कि नोरा और उसके साथी टीडमैन से मिलने आए हैं। टीडमैन यहाँ नोरा से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन नोरा क्लियरली कह देती है कि वो सिर्फ काम के सिलसिले में यहाँ आई है और कोई पर्सनल रिलेशनशिप को मेंड करने नहीं। टीडमैन के घर में हम इस मॉन्स्टर की तस्वीर वगैरह देखते हैं और एंड्रियास यहाँ नाजीज के समय का एक पेंटिंग नोटिस करता है और टीडमैन उसे बताता है कि 1943 में रशियन आर्मी नाजीज के प्रिजनर से नॉर्लैंड रेलवे की खुदाई करवा रही थी, लेकिन बीच में ही उन्हें काम रोकना पड़ा क्योंकि पहाड़ों को काटने के दौरान उनका सामना किसी सुपरनैचुरल एंटिटी से हुआ था, जिस बात की डिटेल मीडिया तक पहुंचने से पहले ही दबा दी गई। ये सुनकर नोरा कहती है कि कुछ ऐसा ही आज कई सालों बाद दोबारा हुआ है और वो मॉन्स्टर वाले इंसिडेंट टीडमैन को बताती है। वो उन्हें उस इंसिडेंट का फुटेज भी दिखाती है और वो कहती है कि उसे मालूम है कि टीडमैन को नॉर्वे के माउंटेन्स के बारे में सबसे ज्यादा जानकारी है, इसीलिए वो उनसे मदद मांगने आई है। सारी बात पे गौर करते हुए टीडमैन कहता है कि 1840 तक नॉर्वे के गवर्नमेंट ने ट्रोल नाम के क्रीचर से कांटेक्ट रखने पे संपूर्ण बैन लगा दिया था, लेकिन कोई भी सच्चाई सदियों तक छुपाई नहीं जा सकती। इस पे नोरा गुस्सा हो जाती है और कहती है कि उन्हें किसी पुरानी फेरी टेल जैसी कहानियों में नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि अगर ट्रोल जैसे कोई भी क्रीचर हजार साल पहले नॉर्वे में रहते थे तो अब तक उन्हें कोई ना कोई साइंटिफिक एविडेंस जरूर मिल जाता। लेकिन टीडमैन कहते हैं कि हमें मालूम है कि ट्रोल्स नॉर्वे में सदियों पहले से रहे हैं और नॉर्वे के क्रिश्चियनाइजेशन के कारण उनकी आबादी खत्म हो गई थी। वो उन्हें किटलसन नाम के फोकलोरिस्ट की बनाई एक तस्वीर दिखाता है जिसमें हम उसी मॉन्स्टर को देख पाते हैं। वो कहता है कि किटलसन ने अपने जमाने में ट्रोल्स के बारे में कई आर्टवर्क और कहानियां बनाई थी जो सिर्फ उनकी एक्चुअल सच्चाई छिपाने के लिए थी। अब ऑब्वियसली नोरा और क्रिस उसकी बातों पर यकीन नहीं करते, लेकिन टीडमैन उनके साथ छानबीन करने निकल जाता है इस पॉइंट पे कहानी में फोकलोर्स ऑफ फेरी टेल सामने आ चुकी है और क्रिसमस से बढ़िया टाइम क्या ही हो सकता है इन सबको डिस्कस करने का। यूजुअली इस समय पे छुट्टी होती है और मैं लग जाता हूं अपने न्यू ईयर रेजोल्यूशंस को बनाने में, जो कि एक महीने तक भी टिक नहीं पाते। ये हमारे हैबिट्स की वजह से होता है और इसलिए मैं आपको Kuku FM पे habits to change your life audio book recommend करूंगा, जिसे सुनकर ना सिर्फ आप अच्छे हैबिट्स को डेवलप कर पाएंगे बल्कि उन हैबिट्स पे लंबे समय तक अमल कर पाएंगे। देखो, इस क्रिसमस खुद को और अपने फैमिली मेंबर्स को आप नॉलेज का गिफ्ट दीजिए, जहां Kuku FM आपका सांता होगा। जी हां, Kuku FM का क्रिसमस सेल इज लाइव, जहां आप सिर्फ थर्टी नाइन रुपीज में इसका मंथली सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, यानी कि सिक्सटी परसेंट ऑफ। मतलब देखा जाए तो सिर्फ थर्टी नाइन रुपीज में आपको दस हजार से भी ज्यादा ऑडियो शोज का एक्सेस मिल रहा है। और इस ऑफर को पाने के लिए आपको coupon code S A N T S sixty यानी सांता सिक्सटी का यूज करना होगा मंथली सब्सक्रिप्शन लेते वक्त। बस ध्यान ये रखना कि ये वाला अमेजिंग ऑफर सिर्फ आज और कल यानी ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर के लिए ही है। उसके बाद आप मेरा regular code H A U N T T fifty use कर सकते हैं, जहां आपको ईयरली सब्सक्रिप्शन में फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलता है। तो देर मत करो, लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है, उस पर क्लिक करके Kuku FM को डाउनलोड करो और इस क्रिसमस अपने आप को और अपने परिवार को नॉलेज जैसी बहुत ही बढ़िया गिफ्ट दो। Happy listening. तो हम टीडमैन और बाकी सभी को चॉपर में देखते हैं और टीडमैन कहता है कि ये ट्रोल या तो कोई मेल ट्रोल है या फिर फीमेल ट्रोल भी हो सकता है, जिन्हें ऑग्रेस कहते हैं। सफर के दौरान टीडमैन एक जगह पर हेलीकॉप्टर रुकवाता है और वहां के आसपास की मिट्टी चेक करने लगता है। यहाँ नोरा और टीडमैन की फिर से बहस होने लगती है, जहां टीडमैन पूरी तरह कन्विंस था कि ये एंटिटी कोई मॉन्स्टर नहीं बल्कि नॉर्वेन लेजेंड्स का ट्रोल है। लेकिन नोरा कहती है कि ये सिर्फ टीडमैन की फैंटेसी है। लेकिन तभी नोरा को यहाँ पर भी हाइपर नेचर की स्मेल महसूस होती है और वो पीछे मुड़ती है। हम देखते हैं कि नोरा और टीडमैन के जस्ट पीछे एक बड़े से पत्थर के आकार में ट्रोल छिपा हुआ था। जी हाँ दोस्तों, इन्हें देखकर वो अचानक से उठ खड़ा होता है और एंड्रियस और क्रिस भी अलर्ट हो जाते हैं। एज एन ऑडियंस हम पहली बार ट्रोल को नजदीक से देखते हैं, जो एक gigantic half human half bear जैसा क्रीचर है, जिसका पूरा शरीर मिट्टी और पत्थर से बना हुआ है। दूर से देखने पर ट्रोल किसी बड़े पत्थर के टुकड़े जैसा दिखता था। Coming back to scene, Andreas और क्रिस किसी तरह नोरा और टाइडमैन को लेकर यहां से निकलते हैं और साथ ही ट्रोल की असली इमेज ऑफिशियल्स को लाइव वीडियो पर भेज देते हैं। प्राइम मिनिस्टर और साइंटिस्ट्स की टीम ट्रोल को देखकर बिल्कुल घबरा जाती है, साथ ही वो एकदम तंग हो गए थे। कंट्रोल रूम पर नोरा उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि कोई भी कदम उठाने से पहले उन्हें इस एंटिटी के बारे में और पता करना होगा, लेकिन टीडमैन उनसे कहता है कि ये एंटिटी क्लियरली ट्रोल है। वो कहता है ये एक फुली ग्रोन ट्रोल है और उसने इन एंटिटीज पे बीस साल रिसर्च की है और उसे मालूम है कि वो किस तरह की चीज से डील कर रहे हैं। यहाँ पीएम फैसला लेती हैं कि ये जो भी क्रीचर है इंसानों के लिए खतरा बन सकता है, इसलिए वो तुरंत मिलिट्री एक्शन लेने के ऑर्डर्स दे देती है। ना बाहर आने पे टीडमैन नोरा को समझाता है कि नॉर्वे के ट्रोल्स ने इंसानों की वजह से काफी दर्द सहा है। उसे लगता है कि ये ट्रोल हार्मफुल नहीं है, सिर्फ डरा हुआ है, क्योंकि सालों तक पहाड़ों में बंद रहने के बाद जब वो बाहर आया है तब सब कुछ बदल चुका है। वो नोरा को बचपन वाली बात याद दिलाता है और उससे कहता है कि उसे लगता है कि नोरा को एक बार फिर से अपने दिल पर यकीन करके देखना चाहिए। ये सुनकर नोरा टीडमैन की बात मान लेती है और अब ये लोग कैप्टन क्रिस से कहकर मिलिट्री ऑपरेशन के लिए साथ चलने की बात करते हैं। कैप्टन भी इसके लिए राजी हो जाता है। तो मिलिट्री सारे इक्विपमेंट, हथियार वगैरह लेकर उसी रीजन में आती है जहां ट्रोल को आखिरी बार देखा गया था। यहाँ हम नोरा और टीडमैन को बॉन्ड करते हुए देखते हैं, जहां नोरा रिवील करती है कि अपनी मां के मौत के बाद वो अपने बचपन के इमेजिनेशन और बिलीफ से जुदा हो गई थी। वो अपने पिता को पुरानी बातों के लिए माफ कर देती है और वो सब टीम के साथ ट्रोल के बाहर आने का इंतजार करते हैं। कुछ ही देर बाद मिलिट्री को कैमरास में मूवमेंट महसूस होती है और जंगलों के पीछे से ट्रोल वापस प्रकट होता है। उसके सामने आते ही सोल्जर्स गन वगैरह से शूट करना शुरू कर देते हैं और ये देखकर टीडमैन कहता है कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे ट्रोल और भी ज्यादा गुस्सा हो जाएगा और वो इनके लिए हार्मफुल होगा। और सचमुच ही ट्रोल पर गोली बारूद का कोई असर नहीं होता और वो उल्टा इन्हीं पे हमला कर देता है। इनफैक्ट कार वगैरह उठाकर वो सोल्जर्स पे फेंकने लग जाता है। सभी लोग जान बचाकर भागने लग जाते हैं और इस दौरान हम देखते हैं कि ट्रोल एक सैनिक को उठाकर लिटरली खा जाता है। ये देखकर टीडमैन सभी को बताता है कि ट्रोल्स क्रिश्चियन ब्लड को सूंघ लेते हैं। इसके बाद टीडमैन आगे बढ़कर ट्रोल को शांत करने की कोशिश करता है और हम देखते हैं कि ट्रोल वाकई टीडमैन की बातें सुनकर शांत होने लगता है, लेकिन तभी मिलिट्री पीछे से तोप चला देती है जिससे कि ट्रोल काफी वायलेंट हो जाता है और टीडमैन को उससे चोट लग जाती है। नोरा और क्रिस उसे बचाने आगे जाते हैं, लेकिन टीडमैन को बहुत गहरी चोट लग गई थी जिसके कारण वो सर्वाइव नहीं कर पाता। मरने से पहले टीडमैन नोरा को कुछ क्लूज देता है और कहता है द पैलेस, द किंग और द होम. वो नोरा को हर हाल में अपने ऊपर यकीन करने कहता है और इसके बाद वो मारा जाता है। इस हादसे से नोरा बहुत टूट जाती है। तो अगली सुबह हम नोरा को देखते हैं जो अपने पिता की याद में उनकी पुरानी तस्वीरें देख रही हैं। उन चीजों में उसे टीडमैन की वो किताब दिखती है जो किटलसन की बुक थी अबाउट ट्रोल्स। उस किताब में नोरा और एंड्रियास को वापस वही क्लूज दिखते हैं जो टीडमैन ने मरने से पहले बताई थी अबाउट पैलेस, किंग और होम। नोरा नोटिस करती है कि किटलसन ने यह भी लिखा है कि ट्रोल्स सनलाइट में पत्थर बन जाते हैं, लेकिन ये बात उसे अटपटी लगती है क्योंकि उन्होंने ट्रोल्स को सुबह की रोशनी में कई बार देखा था। वहां एक पिक्चर देखकर नोरा गौर करती है एंड then वो क्रिस और एंड्रियास के साथ मिनिस्ट्री की टीम को एक आइडिया प्रपोज करती है। वो कहती है कि कुछ टाइम के लिए उन्हें मान लेना चाहिए कि फेरी टेल्स में सचमुच सच्चाई छिपी है। उनके अकॉर्डिंग ट्रोल्स क्रिश्चियनिटी से नफरत करते हैं और चर्च के बेल्स की आवाज सुनकर हमला कर देते हैं, इसीलिए उन्हें भी चर्च बेल्स का इस्तेमाल इस लड़ाई में करना चाहिए। साइंटिस्ट्स को यह बात बहुत बचकानी लगती है, लेकिन कोई रास्ता ना दिखते हुए पीएम उन्हें इस ऑपरेशन के लिए मंजूरी दे देती है। उधर मिलिट्री ट्रोल्स को ट्रैक कर रही थी, उन्हें पता चलता है कि वो इस वक्त ओस्लो के एक पब्लिक पार्क की तरफ बढ़ रहा है। हम देखते हैं कि ट्रोल पार्क की तरफ बढ़ता है, जहां वो धीरे धीरे वहां की चीजों को तोड़ने फोड़ने लगता है और लोग डर कर इधर उधर भागने लगते हैं। नोरा और उसकी टीम हेलीकॉप्टर्स के साथ बड़े बड़े बेल्स लेकर ट्रोल के चारों तरफ घेरा बना लेते हैं, जिससे ट्रोल बहुत परेशान होने लगता है। वो गुस्से में इन हेलीकॉप्टर्स को भी उठाकर फेंकने लगता है और एक हेलीकॉप्टर पार्क में खेल रहे एक बच्चे को ऑलमोस्ट लग ही जाती, लेकिन ट्रोल खुद उस बच्चे को अपने वार से बचा देता है। ये सीन नोरा नोटिस करती है और उसे अपने पिता की बात याद आ जाती है। उधर मिनिस्ट्री कंट्रोल रूम में इस हादसे के बाद नोरा की टीम को बर्खास्त कर दिया जाता है और एंड्रियास भी इस बात से आहत होकर रिजाइन कर देता है। नोरा अभी भी अपने पिता की किताब एनालाइज कर रही थी और वो एंड्रियास से कहती है कि उसे समझ नहीं आ रहा कि ये पैलेस कौन सी जगह है। इस पे एंड्रियास उसे ओस्लो के रॉयल पैलेस के बारे में बताता है, जहां नॉर्वे का चीफ ऑफ कोर्ट सिंडिंग रहता है। नोरा वहां जाती है जहां सिंडिंग पहले से उसका इंतजार कर रहा था। सिंडिंग बताता है कि उसे मालूम था कि अपने पिता की तरह सच की तलाश में नोरा भी वहां आएगी। यहाँ सिंडिंग रिवील करता है कि टीडमैन ने जो भी रिसर्च की थी वो बिल्कुल सच थी और आज से कई सालों पहले ट्रोल्स की प्रजाति नॉर्वे में रहा करती थी और जहां अभी रॉयल पैलेस बना हुआ है वहां ट्रॉल पैलेस हुआ करता था। जी हाँ, लेकिन क्रिश्चियनिटी के राइज के समय ऑफिशियल्स ने ट्रॉल के पूरे खानदान को मार डाला और उसके ऊपर ही रॉयल पैलेस को बनवाया। एक आखिरी ट्रॉल बचा है जिसे डोवर माउंटेन में कैद करके छोड़ दिया गया था और उस माइनिंग के बाद वो बाहर निकल सका। टीडमैन को ये बातें पता चल गई थी, इसीलिए उसे पागल खाने में दाखिल करवा दिया गया था। इसके बाद सिंडिंग नोरा और एंड्रियास को बेसमेंट के अंदर ले जाते हैं, जहां आज भी हजारों ट्रोल्स की हड्डियां और राख पड़ा हुआ था। नोरा एक बोन पर यूवी लाइट डालती है जिससे वो बोन जलने लगता है और वो रियलाइज करती है कि ट्रोल्स सचमुच सूरज की रोशनी नहीं झेल पाते क्योंकि यूवी रेज उन्हें जला देते हैं। इस पर एंड्रियास ट्रोल की सुबह में दिखने वाली बात पूछता है, लेकिन नोरा कहती है कि उस वक्त ट्रोल डायरेक्ट सनलाइट में नहीं था, यानी कि उस टाइम बादल आए हुए थे, इसलिए वो बच गया। ये सब देखकर नोरा समझ जाती है कि ट्रोल रॉयल पैलेस की तरफ आ रहा है क्योंकि उसके समय के हिसाब से यही उसका घर है और वो घर लौटना चाहता है। इससे नोरा को एक आइडिया आता है और वो क्रिस के साथ एक प्लान बनाती है। तो नोरा और एंड्रियास पैलेस के वर्कर्स की मदद से एक मरे हुए ट्रोल का स्कल लेकर ट्रोल के पास जाते हैं और उसे ल्योर करते हैं ताकि वो अपने साथी की डेड बॉडी देख उनके पीछे आए। उधर मिनिस्ट्री की टीम ट्रोल को मरवाने के लिए पूरे ओस्लो शहर को उड़ाने की तैयारी करने लगती है। इसके लिए वो ओस्लो के सभी लोगों को शहर से खाली करवा देते हैं। Now troll Nora की जाल में फंस जाता है और वो स्कल देखकर उनके पीछे अटैक करने के लिए भागता है। उधर क्रिस अपनी टीम के साथ यूवी लाइट का एक बड़ा सोर्स तैयार करता है ताकि हमला किया जा सके। किसी तरह से ट्रोल को नोरा और एंड्रियास वहां लाते हैं और इससे पहले कि कंट्रोल रूम से वेपन को फायर किया जाता, क्रिस की टीम उस पर यूवी रेडिएशन की बौछार कर देती है, जिससे ट्रोल बहुत तड़पने लगता है। सभी खुश होते हैं कि उनका प्लान सक्सेसफुल हो रहा है, लेकिन नोरा अचानक से अपने पिता की बात याद करती है और ट्रोल को रोते हुए देखकर नोरा को उस पर दया आ जाती है। एंड मौके पर वो यूवी के सोर्स को बंद कर देती है और ट्रोल को समझाती है कि वो वापस पहाड़ों में चला जाए, इससे उसे कोई खतरा नहीं रहेगा, क्योंकि अगर वो शहर की तरफ आया तो उसे मार दिया जाएगा। ट्रोल शांत हो जाता है, लेकिन तभी नॉर्वे में सुबह का सूरज निकल आता है और सूरज के निकलते ही ट्रोल डायरेक्ट सनलाइट में आ जाता है, जिससे वो पत्थर में तब्दील हो जाता है। नोरा, एंड्रियास और क्रिस ट्रोल को आखिरी अलविदा कहते हैं और वहां बाकी के ऑफिशियल्स भी आ जाते हैं और नोरा को उसके एफर्ट्स के लिए धन्यवाद कहते हैं। एंड्रियास कहता है कि उसे उम्मीद है कि डोवरे माउंटेन में और कोई ट्रोल ना बचा हो, लेकिन उसी पल हम फिल्म की शुरुआत वाला कैनल एरिया देखते हैं, जहां राख और डेब्रीज के नीचे एक और ट्रोल की आवाज गूंज उठती है, मीनिंग कि शायद ये किस्सा खत्म नहीं हुआ है। इसी के साथ फिल्म की कहानी खत्म होती है। तो दोस्तों ये थी ट्रोल फिल्म की कहानी और अब हम इसकी समरी पे बात करेंगे। कहानी काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, जहां नोरा बचपन से नॉर्वे के माउंटेन्स में रहने वाले ट्रोल्स की कहानियां सुनकर बड़ी हुई है। उसके पिता भी एक फोकलोरिस्ट और रिसर्चर थे जिन्होंने ट्रोल के बारे में काफी कुछ पता करा हुआ था। मूवी के अनुसार 1840s के अराउंड तक नॉर्वे में इंसानों की तरह ट्रोल्स भी रहते थे, जस्ट that वो क्रिश्चियनिटी वगैरह के विरुद्ध थे। इसलिए जब नॉर्वे को क्रिश्चियनाइज किया गया तब उन्हें खत्म करने की साजिश हुई और परियों की कहानी के माध्यम से उनके होने को एक मिथ बता दिया गया। लेकिन टीडमैन ये नहीं मानता था, जिस वजह से उसे पागल करार कर दिया गया था। सालों बाद डोवरे माउंटेन को तोड़ा गया और कैद किया गया ट्रोल बाहर आ गया। उसे मालूम हुआ कि सारी दुनिया इतने सदियों में बदल गई है और उसका अपना कोई भी नहीं रहा, जिससे वो काफी वायलेंट हो जाता है। नोरा अपने पिता के रिसर्च की मदद से ट्रोल को मारने का उपाय निकालती है, लेकिन इन द एंड वो भी समझ जाती है कि ट्रोल एक्चुअली में इंसानों को मारना नहीं चाहता, बस एक्सेप्टेंस चाहता है, जैसे टीडमैन ने उसे बताया था। लेकिन तब तक देर हो चुकी थी और सुबह के सूरज के आते ही ट्रोल यूवी रेडिएशन से मारा जाता है, या फिर हम कह सकते हैं पत्थर में तब्दील हो जाता है। अब अगर इस क्रीचर के बारे में बात करें तो ट्रोल नॉर्डिक माइथोलॉजी और फोकलोर का बहुत इंपॉर्टेंट किरदार रहा है। उनकी कहानियां नॉर्वे में तेरहवीं शताब्दी से चलती आ रही हैं। कहा जाता है कि सदियों पहले ट्रोल्स नाम के माइथोलॉजिकल क्रीचर्स नॉर्वे के माउंटेन और जंगल्स में रहा करते थे। ये एंटिटी पत्थर के बने होते थे और इनको अकेले रहना पसंद था, यानी ये ह्यूमन से अलग रहते थे। हिस्टोरिकली ट्रोल्स क्रिश्चियनिटी से नफरत करते थे और इन्हें चर्च बेल्स की आवाज वगैरह से चिढ़ थी। इनके लिए सूरज की रोशनी घातक होती थी, जिसके संपर्क में आकर ये पत्थर बन जाते थे। कहानी के अनुसार ट्रोल्स कई तरह के होते थे, जिनमें से फीमेल ट्रोल्स यानी ओगरे काफी वायलेंट हो जाती थी और इंसानों पर अटैक भी करती थी। खाने में ये क्रीचर्स कुछ भी खा सकते हैं, from stones to humans. Trolls कई तरह के होते हैं, जहां कुछ जायंट्स थे तो कुछ ड्वार्फ्स, कुछ के तो एक से ज्यादा सर होने की भी बात की जाती है। नॉर्वे में इनफैक्ट एक नेचुरल लैंडस्केप है जिसे ट्रोल टुंगा या ट्रोल्स टंग कहा जाता है। ये एक रॉक फॉर्मेशन है जो समुद्र से 3600 फीट ऊंचाई पर बनी है। लेजेंड्स कहते हैं कि ट्रोल टुंगा का नाम एक ट्रोल के ऊपर रखा गया है जिसे यकीन था कि सूरज के देखने से भी वो पत्थर में तब्दील नहीं होगा। ओवरऑल हम कह सकते हैं कि ट्रोल्स नॉर्वे के माइथोलॉजी और इतिहास का एक अहम हिस्सा है, लेकिन इन कहानियों में कितनी सच्चाई है ये किसी को नहीं पता। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको ये मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। और जाने से पहले मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि डिस्क्रिप्शन और पिन्ड कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप Kuku FM को जरूर डाउनलोड कीजिए। और आपको पता ही है कि अभी क्रिसमस सेल चल रहा है, जहां पर मंथ सिर्फ थर्टी नाइन रुपीज में आप Kuku FM का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जो कि मंथली सब्सक्रिप्शन पे सिक्सटी परसेंट तक ऑफ है। इसके लिए आपको SANTA60 नाम का कूपन कोड यूज करना होगा और ध्यान रहे कि ये सेल सिर्फ पच्चीस दिसंबर तक ही है। और चैनल पे नए तो हमारे चैनल haunting tube को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।